किसी भी फसल की पैदावार का जो गणित है, वो समझने के लिए उस फसल की जो स्टेज है, अगर हम उनको ध्यान में रख लेते हैं, तब जाकर के हमारी जो पैदावार है वो काफ़ी अच्छी निकलती है। आज की वीडियो में हम गेहूँ की बात कर लेते हैं। गेहूँ के अंदर मुख्य तौर पर सात जो स्टेज है वो आती है। पहली जो स्टेज होती है वो आती है C R I crown root initiation stage. दूसरी होती है टिलरिंग, तीसरी होती है स्टेम इलोंगेशन, चौथी होती है बूटिंग स्टेज, पांचवी होती है पेनिकल इनिशिएशन, छठी मिल्किंग और सातवीं जो होती है वो हार्ड डफ स्टेज या डफ स्टेज, जिसमें जो आपका दूध है वो थोड़ा सा गाढ़ा होना स्टार्ट हो जाता है। और लास्ट के अंदर आती है हार्वेस्टिंग, जिसे आप कटाई बोलते हो। पहली जो आपकी सी आर आई स्टेज है, क्राउन रूट इनिशिएशन, रूट का मतलब कि ये जो स्टेज है वो जड़ से मिलती जुलती है। ये जो स्टेज है वो आपकी 25 से लेके 30 दिन के आसपास स्टार्ट होती है, जब आपका जो बिजाई है वो हो जाता है। किसान साथियों, इस स्टेज का पता आपको कैसे चलेगा? जब भी आप 20 या 25 दिन के बाद पौधे को उखाड़ोगे तो पौधे की जड़ के नीचे आपको एक ताज टाइप सा जो चारों ओर जो जड़ें हैं, नई जो जड़ें हैं, वो आपको दिखाई देगी, जिससे आप समझ जाओ कि यहाँ से जो सी आर आई स्टेज है वो स्टार्ट हो चुकी है। मुख्य तौर पर सी आर आई स्टेज जो है वो पहली जो सिंचाई है उसके करने के बाद में ये जो स्टेज है वो काफ़ी जल्दी होती है, इसलिए बोलते हैं कि 25 से लेकर 30 दिन के आसपास जो आप पहली जो सिंचाई है वो कंप्लीट कर लेनी चाहिए। सी आर आई स्टेज के बाद में जो जड़ें निकलती है वही जड़ें आपके जो टिलर्स है या फिर जो कल्ले हैं वो बनाती है, इसलिए आगे की जो स्टेज रहती है उसे हम बोलते हैं टिलरिंग स्टेज। जब भी आप गेहूं की पैदावार का गणित समझते हो तो समय समय पर जो आपको खाद्य न्यूट्रिएंट है वो स्टेज के हिसाब से ही देने पड़ते हैं, ताकि आपका जो पौधा है वो कितनी मात्रा के अंदर किस अवस्था में कौन सी जो खाद है वो लेना पसंद करता है। काफ़ी सारे ऐसे फार्मर होते हैं जिनके खेतों के अंदर जो चौड़ी पत्ती का खरपतवार है, जिसे आप बाथू या फिर पालक बोलते हो, वो ज़्यादा मात्रा में होता है। तो आमतौर पर किसान क्या करता है कि जब गेहूं की जो गोब अवस्था है वो स्टार्ट हो जाती है, जिसे आप पेनिकल इनिशिएशन स्टेज बोलते हो या फिर मिल्किंग स्टेज बोलते हो, उस समय भी जो टू फोर्टी वगैरह का या फिर एलग्रिप का या फिर कोई सा हर्बिसाइड लगा लो, उसका आप spray करते हो तो उसका जो सबसे ज़्यादा बैड इफेक्ट है वो गेहूँ की बालियों के ऊपर पड़ता है। जब बालियाँ निकलनी स्टार्ट होगी तो बालियाँ चारों ओर से या फिर आपको बैंड जो है वो मुड़ी हुई आपको दिखाई देगी। 25 से लेके 26 दिन के या 30 दिन के आसपास जो सीटा बनने की प्रक्रिया, जो बाली बनने की प्रक्रिया है वो पौधे के अंदर स्टार्ट हो जाती है। इसलिए जरूरी होता है कि अगर आप माइक्रोन्यूट्रेंट का spray कर रहे हो तो मैंने बार बार वीडियो के अंदर बोला कि आप npk, मैग्नीज वगैरह या जिंक वगैरह जो spray है वो 25 या 26 दिन के बाद में आपको स्टार्ट कर देना चाहिए, ताकि सिट्टे के अंदर हल्की हल्की जो एनर्जी है, जो ताकत है वो मिलती रहे, ताकि हमारा जो आखिर के अंदर सीटा निकलेगा बाहर उसका जो साइज है वह उसके अंदर जो फ्लावरिंग जो बूर आएगा वो अच्छे तरीके से आ जाए। जो पेनिकल इनिशिएशन स्टेज है, यानी कि सीटा बनने की जो प्रक्रिया है, गोब अवस्था से 10 दिन पहले जब आपको लगे कि नीचे की जो पाइप है, जो शाखा है वो फूलनी स्टार्ट हो जाएगी, तब आप समझ लें कि इसके अंदर जो सीटा है वो 10 से लेकर 12 दिन के अंदर बाहर निकलने वाला है। तो सीटा निकलने से पहले npk बावन चौंतीस एक किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से व 100 से लेके डेढ़ सौ ग्राम तक आप जो बोरोन है उसका जो spray वो अवश्य करें। अगर आपकी जो कनक हल्की पीले रंग की दिखाई दे रही है, यानी कि जो क्लोरोफिल की मात्रा वो डाउन है, तो उसके अंदर आप 100 से लेकर 120 ग्राम जो चिलेटेड जिंक है वो भी यूज कर सकते हो।
उसके बाद में जैसे आपको लगे कि आधी हमारी जो बाली है वो बाहर निकल चुकी है तो उसके बाद में N P K zero zero पचास व जो बोरोन है उसको आप दोबारा से जो रिपीट है वो कर सकते हो, ताकि हमारी बाली को पूर्ण रूप से जो खुराक है वो मिल सके और हमारी बाली के अंदर जो दाने वो खाली ना रहे और किसी भी तरह का जो दाना है वो पिचका ना मिले। क्योंकि अगर दूध की मात्रा कम बनेगी तो हमारा जो दाना है वो पिचका मिलेगा। अक्सर दूध का कम बनना वो पोटास के ऊपर निर्भर करता है। अगर आप प्रॉपर तरीके से spray में पोटास देते हो तो वहाँ पर आपका जो दाना वो चिपका हुआ नहीं मिलेगा। अगर दाना चिपका नहीं मिलेगा, प्रॉपर तरीके से दूध बनेगा तो हमारे जो दाने के अंदर वजन है वो आएगा और हमारी जो पैदावार है वो इंक्रीज हो जाती है। किसान साथियों, गेहूं की पैदावार का जो गणित है बड़ा ही सिंपल है। अगली वीडियो के अंदर हम गन्ने की बात करेंगे। उम्मीद करता हूं किसान साथियों जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद किसान साथियों।